नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल तन्वी.com में दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हॉर्मोन्स क्या होते हैं किस तरीके से काम करते हैं और अगर हॉर्मोन्स इंबैलन्स हो जाएं तो हम उन्हें किस तरीके से एक बैलन्स कर सकते हैं बहुत सारी महिलाई हैं शादी को कई साल हो चुक है लेकिन प्रेग्नेंसी कंसीब नहीं हो रही है हॉर्मोन्स के इंबैलन्स होने की वज़े से यहां तक कि husband की रिपोर्ट पी खराब हो रही है hormones के imbalance होने की वज़े से तो आज के वीडियो में 11 ऐसे अचू कुपाएं आप लोगों को बताने वाला हूँ जिन से आप natural तरीके से अपने hormones को पूरी तरीके से balance कर सकते हैं और pregnancy को conceive कर सकते हैं आगे पढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेश्ट है वीडियो गर आप लोगों को जरा सा भी अच्छा लगता है तो इसको like कीजिए और like करने के साथ साल इसे facebook पर whatsapp पर share भी कीजिए क्योंकि दोस्तों यह hormones की problem हर 10 में से 9 लोगों को है तो मैं चाता हूँ कि जाला ज्यादा लोगों तक वीडियो पोचे उनको भी जानकारी मिले फायदा मिले like करना शेयर करना बिल्कुर फ्री होता है इसमें आपको कोई पैसे नहीं लगते हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को यह पता होना बहुत जाला जरूरी है कि hormones क्या होते हैं किस तरीके से काम करते हैं दोस्तों हमारी body में जो hormones होते हैं यह chemical messenger का काम करते हैं और जो हमारा mind होता है यह signal देता है हमारे body parts को काम करने के लिए और जितने भी हमारे body में parts है चाहे वो अंदर हो चाहे वो बाहर हो यह सारे body parts mind के signal से ही काम करते हैं अगर हमारा दिमाग उनको signal नहीं देगा तो वो काम नहीं करेंगे तो जो दिमाग signal देता है उस signal को उस body part तक पहुँचाने का काम यह hormones करते हैं और example के दोर पर मान लीजिए एक जो बिजली का bulb होता है और जो बिजली का switch होता है इन दोनों को जोडने के लिए बीच में हम जो तार लगाते हैं उस तार से जो है बिजली बल्ब तक पहुँचती है बल्ब जलता है सेम इसी तरीके से हमारे mind और समारे body parts के बीच में जो तार होती है उस तार को hormones कहा जाता है और इसी hormone से ही mind का signal उस body parts तक जाता है और body parts काम करते हैं अगर ये जो तार है हिल जाए या टूट जाए या खराब हो जाए तो वो body parts काम करना बंद कर देता है जिसकी वज़े से शरीर में बहुत सारी परिशानिया आनी शुरू हो जाती है उमीद है आप लोगे समझ गए होगे कि hormones क्या होते हैं और किस तरीके से काम करते हैं अब बात यह आती है कि जिन महिलाओं या जिन पूर्शों के शरीर में hormones imbalance हो गए हैं तो वो किस तरीके से इसको balance करें क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग हैं दवाईयां खा रहे हैं दुनिया बर की treatment अपना रहे हैं लेकिन फिर भी वो hormones को balance नहीं कर पा रहे हैं उनको कोई फाइदा नहीं हो रहा है तो यहां पर बिल्कुल natural 11 तरीके में आप लोगों को बताने वाला हूँ सबसे पहला तरीका यह है कि आप पूरी 8 घंटे की एक अच्छी नींद ले अगर आप 8 घंटे से कम की नींद लेते हैं और अच्छी नींद नहीं लेते हैं तो आपके hormones imbalance जरूर होंगे दोस्तो होता क्या है कि आज कल का जो modern life style है इसमें काम ज़्यादा है इस्ट्रेस ज़्यादा है लेकिन आराम बिल्कुल ना के बराबर है लोग दिन बर काम करते हैं घर आने के बाद मॉबाइल में लग जाते हैं टीवी पे लग जाते हैं देर रात तक जाकते रहते हैं उसके बाद सोते हैं फिर सुबै जल्दी उटजाते हैं तो यहाँ पे होता गया कि उनकी नींद पूरी नहीं अपाती है ऐसे में उनके hormones इंबैलेंस हो जाते हैं महिलाओं में infertility की समस्या आने लग जाती है पुर्षों में भी infertility की समस्या आने लग जाती है और इसी वज़े से हजारों लाखों लोग ऐसे हैं जो माबाप नहीं बन पा रहे हैं तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आप लोगों को यही कहना चाहूंगो कि आप पूरी 8 गंटे की एक अच्छी नीद लें और उसके बाद ही वाकी काम को देखें दूसरा सबसे खास उपाय है दोस्तो डाइट का अगर आपके डाइट अच्छी नहीं है तो भी आपके हॉर्मोंस इंबैलेंस हो जाएंगे डाइट में आप हमेशा ध्यान रखिए प्रोटीन ज़्यादा होना चाहिए उससे थोड़ा सा कम फैट होना चाहिए और उससे थोड़ा सा कम उसमें कार्बो हाइडरेट होना चाहिए यहाँ पे कई बार होता क्या है कि बहुत सारी महिलाएं प्रेगनेंट होने के लिए अपने आपको पतला करना चाहती है डाइटिंग करना शुरू कर देती है डाइट मेंसे बिलकुल फैट को काट देती है कार्ब्स को भी खत्म कर देती है थोड़ा बहुत उसमें प्रोटीन रह जाता है ऐसे मैं होता क्या है कि आप लोगों को एक मेन पॉइंट बता दू जो शायद ही आपको कोई बता पाएगा देखिए अगर आप अपनी डाइट मेंसे फैट को बिलकुल हटा देंगे काप्स को बिलकुल हटा देंगे तो आपके हॉर्मोज डिश्टर्ब हो जाएंगे साथी साथ आपकी बॉड़ी को एनरजी नहीं मिलेगी काम करने के लिए आपका शरीर हमेशा ठका ठका रहेगा चिर्चड़ा पन रहेगा और इससे आपको और ज्यादा नुकसान होना शुरू हो जाएगा साथी साथ आपके लीवर पे बहुत ज्यादा असर पढ़ना शुरू होगा और liver और किटनी पे काफी जोर पड़ने के कारण वो खराब भी हो सकते हैं तो यहां पे हमेशा ध्यान रखिए प्रोटीन डाइट लीज़े साथ ने फैट भी होना चाहिए कार्बो हाईड़ेट भी होना चाहिए आलू में अच्छा कार्बो हाईड़ेट होता है कौन सो काम करने के लिए में चाहिए होता है गुड़ फैट अगर आपके डाइट में गुड़ फैट नहीं है तो आपके हॉर्मोंस कभी भी बैलेंस नहीं हो सकते हैं तीसरा खास उपाय है दोस्तों अपनी डाइट में से आइटिफिशल शूगर को बिलकुल खत्म कर दीजिए एक्जामपल के तोर पे आप कोल्टरिंग पीते हैं चाय पीते हैं कौफी पीते हैं जिसमें चीनी का इस्तेमाल होता है आप पेश्ट्री खाते हैं केक काते हैं मिठाईया खाते हैं यह जो कुछ भी आप खाते हैं इन सब में आर्टिफिशल शूगर का इस्तेमाल होता है जो कि आपकी सेहत के लिए बिलकुल चहर है और आपके हॉर्मोंस को भी साथी साथ खराब करती है शरीर में मोटापा बढ़ाती है यहाँ पे आप लोगों को यही कहना चाहूंगा कि आप बिलकुल इसको अगर बंद नहीं कर सकते तो बिलकुल ना के बराबर इसको इसको इस्तेमाल करें होता क्या है कि शादी भिया पार्टी में तो आप जाते होंगे वहाँ पे थोड़ी बहुत मिठाईयां खाने का दिल कर भी जाता है तो आप पलका फुलका कभी का बार अगर उससे खा लेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा लेकिन इन चीज़ों को अपनी डेली डाइट में शामिल बिलकुल भी ना करें चोथा खास उपाय है दोस्तो अपनी डाइट में नैचुरल शूगर को एड़ करें दोस्तो शूगर अगर आप बिलकुल अपनी डाइट से कट कर देंगे तो भी आपको प्राब्लम हो जाएगी तो नैचुरल शूगर एक सबसे अच्छा आप्शन है जैसे कि आप फल फुल्ट्स खाते हैं तो उसमें जो मिठास होती है वो नैचुरल शूगर होती है इसके अलावा आप गुड का सेवन कर सकते हैं इसके साथ साथ आप गन्ये का जूस पी सकते हैं वो एक नैचुरल शूगर है या गुड से बनी हुई चीजें आप खा सकते हैं क्योंकि ये एक नैचुरल शूगर होता है और इससे होगा कि आपको कोई नुकसान नहीं होगा साथ ही साथ आपकी बोडी में जो है फैट भी कंट्रोल में रहेगा और आपके हॉर्मोन्स को बैलन्स करने में भी काफी ज़्यादा मदद करता है पांच वखास उपाय हैं दोस्तों इस्ट्रेस को बिल्कुल खत्म करें अब बात यह आती है कि हर छोटे बड़े इंसान को इस्ट्रेस है लेकिन वो उसे खत्म कैसे कर सकता है दोस्तों यहाँ पर इस्ट्रेस खत्म करने के लिए मैं आप लोग कुछ एक चीज़ बताऊं आप अपनी डेली रूटीन में एक्सल साइज को शामिल करें मेडिटेशन कर सकते हैं योगा कर सकते हैं और अगर आप यह सब भी नहीं करना चाते तो कम से कम सुबह जल्दी उठिए पार्क पर जाईए वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं जब आप उनके बीच में बैठेंगे उनसे बाते करेंगे तो आपके माइंड से स्ट्रेस वैसे ही खत्मोना शुरू हो जाएगा होता यह कि आज कल का जो बिजी लाइफ शिडूल है इसमें हम एक दूसरे से बात करने के लिए मिलने के लिए भी टाइम नहीं निकाल पते हैं पूरे दिन अपने काम में लगे रहते हैं घर जाते हैं खापी के सो जाते हैं तो इससे होता किया कि हमारे माइंड में स्ट्रेस बढ़ता जाता लेकिन वहीं अगर आप दो-चार लोगों के बीच बैठेंगे उनसे बाते करेंगे अपनी फिलिंग शेर करेंगे तो आपके माइंड से आप देखें ऑटोमेटिकली स्ट्रेस कितनी तेजी से कम होना शुरू हो जाएगा छटा खास उपाय है दोस्तों कि अपनी डाइट में से फास फूड, जंक फूड, कोल ड्रिंक ये सारी चीजों को बिल्कुल बंद कर दें और साथ ही साथ ओवर एटिंग करने से बचें ओवर एटिंग का मतलब दोस्तों यहां पर यह है कि जो महिलाएं डाइटिंग कर रही होते हैं या जो पुरुष डाइटिंग कर रहे होते हैं सोचते हैं कि डाइटिंग करने से उनका वजन कम हो जाएगा वो स्लिम ट्रिम न बढ़ेगा तो आपके हॉर्मोंस आटोमेटिकली डिश्टर्ब होना शुरू हो जाएंगे साथ ही साथ चो लोग काफी देर तक एक ही जगह पर बैठे रहते हैं ऑफिस वगेरा में बहुत चेर पर बैठे हैं तो चार-चार गंटे पांच-पांच गंटे लगातार बैठे रहते हैं लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी ओवर सीटिंग आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है और थोड़ी बहुत देर बैठे हैं उसके बाद खड़े हो जाएं थोड़ा टहल ल जाता है मेटाबोलिजम तेज रहेगा तो आपकी बोड़ी में एक्स्ट्रा फैट जमा नहीं होगा और आपका मोटापा भी तेजी से कम होना शुरू हो जाएगा साथी साथ आपके माइंड से स्ट्रेस कम होता है आपके हॉर्मोंस को बैलन्स करने में भी काफी ज़्याद करना शुरू कर देगी आठवा खास उपाय है दोस्तों अपने डेली लाइफ शेडूल में एक्सरसाइस को एड करें और जिस तरीके से आप रोजाना खाना खाते हैं और खाने के बिना आप बिलकुल भी नहीं रह सकते हैं इसी तरीके से अपनी बोड़ी को इसकी ऐसी कि आप बिना एक्सरसाइस के ना रह पाएं रोजाना कम से कम 45 मिनिट की एक्सरसाइस जरूर करें और एक्सरसाइस बहुत सारी हैं साइकलिंग कर सकते हैं जंपिंग कर सकते हैं आप स्किपिंग कर सकते हैं इसके अलावा आप योगा कर सकते हैं प्रानायम्स कर सकते हैं ले नुमा खास उपाई है कि आपको अपने डेली डाइट में ओमेगा 3 फैटी एसिट को शामिल करना चाहिए दोस्तों ओमेगा 3 फैटी एसिट काफी तेजी से असर करता है हॉर्मोन्स को बैलेंस करने में यहां पे आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो नॉन वेजिटेरियन हैं जो मच्छी खाते हैं अंडे खाते हैं उनको तो ओमेगा 3 फैटी एसिट उसमें ही असानी से मिल जाता है लेकिन जो वेजिटेरियन होते हैं उनको अलसी के बीच का इस्तेमाल करना चाहिए अलसी के बीच में काफी अच्छी मात्रा में ओमेगा त्री फैटी असिट पाया जाता है लेकिन यहाँ पे एक चीज ये भी है कि रोजाना नौन वेज खाना पॉसिबल नहीं है तो मैं यही कहूंगा कि लेडीज और जेंट्स चाहे वो वेजेटेरियन हो चाहे वो नौन वेजेटेरियन हो रोजाना अपने नाश्टे में एक चमच अलसी का पाउडर जरूर ले दसवा खास उपाय है दोस्तों बॉडी मसाज यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो जेंट्स लोग होते हैं उनको हफते में कम से कम दो बार अपने शरीर की मालिश करवानी चाहिए और मालिश करवानी से होता क्या है कि जो भी सेल्स डेट हो गए है बोडी के वो दुबारा से रीजेनरेट हो जाते हैं मालिश जब आप करते हैं तो वहाँ पे ब्लड का फ्लो बढ़ने लगता है और जो भी सेल्स डेट होते हैं उनको ऑक्सीजन दुबारा से मिलनी शुरू हो जाती है और वो अपना काम करना शुरू कर देते हैं और ये भी एक बहुत ही खास तरीका है हॉर्मोन्स को बैलस करने का और लेडिस की अगर हम बात करें तो लेडिस को जो महिला है प्रेगनिट होना चाती है उनको फर्टिलिटी मसाज करनी चाहिए और फर्टिलिटी मसाज के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है उसका लिक मैं आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा या फिर आप उपर आई बटन पर क्लिक करके भी उसको देख सकते हैं ग्यारवा और आखरी सबसे खास उपाय है दोस्तों की किसी भी तरीके का आपको कोई नशा नहीं करना है अगर आप कोई नशा करते भी हैं तो उसको आज सही बंद कर दें चाहे वो लेडीज हो या जेंट्स आजकल के बिजी लाइफ शेटूल की वज़े से इस्ट्रेस बढ़ता है और इस्ट्रेस बढ़ने की वज़े से स्मोकिंग ड्रिंकिंग करना ये एक आम बात हो गई है लेकिन आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि महिला हो या पुरुष बिल्कुल भी उनको कोई नशा नहीं करना है अगर वो चाहते हैं कि उनके हॉर्मोंस पूरी तरीक से बैलेंस हो जाएं और यहां पर एक बात ये भी कहूंगा कि जिन लोगों को रोजाना की आदत हो गई है वो इसको कभी कबार के लिए बना ले ओकेशनली कर लें और कभी कबार अगर आप इसको यूज करेंगे तो आपको कोई प्रॉबलम नहीं आएगी लेकिन अगर आप इसको रोजाना की हैबिट बनाएंगे तो आपके हॉर्मोंस कभी भी बैलंस नहीं हो सकते चाहे आप कितने भी उपाए आजमाले चाहें आप कुछ भी कर ले आगले वीडियो में तन्यवाद